आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये साप खुद को ही खा रहा है लेकिन इसके ऐसा करने के पीछे का क्या कारण है दरसल साप का खुण ठंडा होता है जिस वज़े से अपने बॉडी को गर्म करने के लिए इन्हें सुरी का परकास या फिर किसी गर्म चीज पर निर्भर रहना पड़ता है लेकिन जब इनका सरीर ज़्यादा गर्म हो जाता है तब इनके सरीर का मेटबुलिजम तथा इनका भूख भी बढ़ जाता है ऐसे समय में ये कन्फियोज हो जाते हैं और फॉल्स हंगर यानि जूटे भूख का सिकार हो जाते हैं जिस कारण ये अपने ही पूच को खाना सुरू कर देते हैं आपको बता दे की साइन्स के भासा में इसे आटो कैनिबिलिजम का जाता है जिसमें एक परानी खुद कहीं सरीर को नुकसान पहुंचाता है